विटमिन B1 थाइमीन, विटमिन B2 राइबोफलेवीन, विटमिन B3 नियासीन, विटमिन B6 पारीडॉक्सीन, विटमिन B12 कोबलामिन और फोलेट ये 6 आवशक B विटमिन हैं जिनकी शरीर में कमे होने पर कई प्रकार के रोग और विकार हो सकते हैं इसलिए प्रति दिन अपने अहार में इनकी आवशक मात्रा लेना जरूरी है विटमिन B1 या मा के दूद, गाय के दूद बिना पालिश किया हुआ अनाज, अंडा, मास चैसे की लीवर, किडनी उक्तमास, लाल मास तथा दालों में प्रचूर मात्रा में पाया जाता है विटमिन B2 या विटमिन मा के दूद, अंडे, अनाज और सबजियों में पाया जाता है विटमिन B3 या विटमिन दूद, अंडा, अनाज और हरी पत्तेदार सबजियों में पाया जाता है विटमिन B6 या विटमिन EAST में पाया जाता है यानि EAST द्वारा फर्मेंट की गई चीजों के सेवन से आपको विटमिन B6 मिलेगा, साथ ही सुरजमुकी के बीज यानि की सुरजमुकी का तेल गेहुं अंकुरित किया हुआ, बिना पॉलिश किया हुआ चावल, अनाज, सोया बीन्स, अकरोट आधी में आपको विटमिन B6 मिलेगा, विटमिन B12 दूज से बनी हुई चीजी जैसे की पनीर आदी अंडा तथा मास में आपको विटमिन B12 मिलेगा फोलेट हरी पत्तेदार सबजी या फल, फोटिफाइट सिरिल्स जिसमें खासकर फोलेट को इंकलूट किया जाता है फोटिफाइट सिरिल्स प्रोडक्ट तैसे की ओट्स हैं, कॉन्फलेक्स हैं, आदी और सुरज मुखी के बीज इन सभी चीजों में आपको फोलेक मिलेगा इसलिए आप अपने आहार में इस तरह की विटेमिन बी यूगत खाते पदार्थों को जरूर शामिल करें, स्वास्त रहें, सुरक्षित रहें